कि नमस्कार मैं इसके मंडल एक साई एस ओफिसर आज एक ऐसा भी से मैं बात करने जा रहा हूं उसका नाम है फ्लुएंसी इल्यूशन लोगों यह टार्म को बहुत लोग ने जानता नहीं है एक्ट्व प्रॉब्लेम है कि हम बहूत सारा पड़ाई करता है एकदम धैन से दील से एकदम मलब सारा सल एकदम महनत से पड़ाई करने के बाद हमरा background रेजाड नहीं आता है और एकजाम सेंटर में जाके हम धुआ देखते रहता है ऐसा लगता है मेरे दिमाग में कुछ है नहीं इस प्रॉब्लेम का नाम है फ्लुएंसी इल्यूशन हम ऐसा जुगाड बताएंगे ऐसा जुगाड बताएंगे कि आप जिन्नेगी में भूलना भूल जाओगे मतलब आप कोसिस करके भी आप चाते हुए भी भूल नहीं सकते ऐसा जुगाड हमें बनाना है जो भी पढ़ना है ऐसे जुगाड हमें बनाना है कि आप भूलने का इच्छा भी होगा तब भी नहीं बूल सकते ऐसा जुगाड हमें बनाना है तो हमें इस फ्लुएंसी इल्यू को खतम करना है actually fluent solution multi-dimensional है यह बहुत ही research का भी से है बट इसका जुगाड बनाया गया इसका सबसे पहला जुगाड है कि consistent study and effective study strategies तो आपका consistent study and effective study strategies हम follow करें तो ये चीज खतम हो जाएगा इसका सबसे तोप तरीका है वो होता है retrieval practice पुनव प्राप्ति अभ्यास तो retrieval practice और पुनव प्राप्ति अभ्यास का बात करें इसका नाम होता है इसके लिए जो सबसे पहले हम यूज करेंगे वो होता है फिन मैंस technique और फिन मैंस technique में बोला गया पढ़ो पढ़ा फिर पढ़ो रीड रिसाइट और रिवाइस एर रीड का मतलब है आपने एक chapter पहले पढ़ा फिर आपको पढ़ाना पढ़ेगा किसी को अगर कोई नहीं मिला आपको एक imaginary भार्चुआल एक student बना के पढ़ाना पढ़ेगा और पढ़ाने का मतलब ऐसा नहीं है कि आप जो पढ़ा वही रटा और वही जाके चिपका दिया नहीं रटने वाला चीज नही क्या करना है ना आपना लेंग्वेज से एकदम made simple made easy not made difficult made easy एकदम लेमेंस लेंग्वेज में बच्चे भी समझ पाए ऐसा लेंग्वेज बनाके आपको पढ़ाना पढ़ेगा अगर उस पढ़ाने में आप कमियाब ना हो आपको जहां चहां दिक्कत आएगा उहां उहां आ आप रिवाइस करें फिर पढ़ें ऐसे पढ़ाई करेंगे तो आप जिन्देगी में कभी भूलेंगे नहीं इसके लिए मैं एक जुगाण बनाया हूं कि अगर आपके पास प्लेस है स्पेस है तो एक हुआइड बोड खर दिलेना आप उस हुआइड बोड में आप पढ़ और यह बाद धन रखें अगर आप कोई भी सब्जेट में मस्टर बनना चाहते है तो उसको पढ़ाओ तभी आप मस्टर बन सकते हैं ठीक है नहीं तो कुछ ना कुछ कमी रह जाता है तो इसके चक्कर में अगर मस्टर बनना है तो उसके लिए पढ़ाने वाला टेक्निक है मनलग इसका जो फिनमें टेक्निक है वो यह है read, that is पढ़ो, recite मनलग पढ़ाओ, फिर revise मनलग फिर से पढ़ो ऐसे करते रहोगे तो आपका जो है कोई दिक्कत नहीं है हार चीज जो है दिमाग में घुसा रहेगा ओ दिमाग से उतार नहीं सकते दूसरा होता है मंदल का जु करें और कोई ना कोई नून फेनोमेना से कनेक्ट करें जैसे हैं कि जब एक मूлी बनाया था अमीर खान लगण मूवी बनाया था कि उसमें दिखाया गया कि पहले जब में आंघ्याज में क्रिकेट खिलते थे इंडिया में क्रिकेट नहीं था तो आंगरेज ने जब surprising खिलते थे उस तैम में अमीर खन का सारे गाउवाले जो गय थे जाके देखा अंगरेज से मालाख हमिए लगो की नहीं कि वह एओ है आलोड़ी मतलब और बैठ एक बाल है वाट वोगत आप को ऐसे देखा नहीं तो ठीक है कोई भाणी को देखा नहीं तो देखे उसी तरीका है उसी तरीका से उसको मारा जा है बट यही होता है ऐसे आपको को हर चीज में बैठाना पड़ेगा नों चीज से अनों चीज को कानेट करना पड़ेगा फिर ऐसा ऐसा हम बैठाएंगे जैसे आप बताओ जो जो मुगल इंपरेर थे उसका जो है सीक्वेंस बताओ तब जानते हो स्कूल में कलेज में जो लोग पड़े हो और लोगाने एक चांगेव साजहन और अगजेद इदना तक आपने स्कूल में पड़ोगे पड़ोगे इदना सब्सका काम चल जाएगा लेकिन अगर आप कॉम्पिटेटे बेग्जंदेने जाओगे तो यह दो चार नामसे बात नहीं बनेगा बोलेगा सीधा एकदम बाबर से सुरू करके जो आपका लास्ट मुखलम पराँ था बादर साथ तू उहां तक आप बताओ तब जाके इसका भी जुगाड़ बनाना पड़ा पड़ा और उसका जुगाड़ है भाजी सब्जी फर मासाब अगर आप देखो इसमें अभी स्मॉल लेटर में वह एक है जैसे जे आई है वह ए है एक है तो इसमें जो भी है भी मतलब का रवर एच मलब कैंस मलब का साहल्जहन इंग ब मयाला का अरग ब्म ऑब तो आप जिननेगी में भूली नहीं सकते आप प्रयास भी करोके नहीं भूल सकते तो ऐसे जुगाड लगाना पड़ता है जुगाड इसी का नाम होता है जुगाड मंडल का जुगाड ठीक है नेस्ट आता है formula meditation जो science का सब्जिक्ट होता है engineering का सब्जेक्ट होता है उसमें भ़र भर क्या प्रमुला होता है अब क्या करें साम को ये जो आपका बैठने का तरीका होगा exactly just Here से अपने धैन में बैठे हो फिर उसके बाद उसके बाद आप सूबा से साम तक क्या-क्या फर्मूला बढ़ा एक तम आग बंद करके बैठके उस सारा फर्मूला आप याद करें और जैसे याद करने जाओगे बहुत सारे आपको देखोगे धुआ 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 दिखेगा तब तुरंत उसके बाद जो फर्मूला मेडिटेसान के बाद उठके सारा फर्मूला एक बार लिखके उसको प्रैक्टिस करें नहीं तो आज भूल गये साम तक तक तो आप एकजाम सेंटर तक कहां सियाद रखोगे इसके लिवा ध्यान रखे फॉर्मूला मेडिटेसान ए प्राइड होता नहीं दो अगर साथ साथ पड़े तो आपका बहुत अच्छे से पड़े होगा तीन होगा तो सिफ गुलमाल होता रहेगा और चार होगा तो एक मार्केट प्लेस बन जाएगा ओ ऐसा गड़ बढ़ जाएगा जिफ जगड़ता ही रहेगा तो इसकी किसमें चा बढ़ बढ़ तो ठीक है नहीं तो दोनों टेस्ट करें करें उसके अपका नीगेटिवीटी खतम होता है उसके बाद क्या क्या प्रॉब्लेम था वह हमारा तुरंट क्या खतम होता है उससे भी फ्लुएंस सीलीचन खतम होगा ने अज peps टेकनिक से भी आपका फायदा होगा तिसलिए आपने देखा होगा कि हर चीज में अपने लिए तो कोई बाद नहीं हो जाता है और उसके बाद हो जाता है तुसरा दूर्ब में एंसरों का उसको फ्लैस काड टेकनी बोलता है नेस होता है Coffee, Copy, Cover and Check, Coffee, Cover नहीं पड़ा याईसे आपने एक टोपिक पढ़ रहो एक आपने पढ़ा पढ़ने के बद उसको बंद कर दिया पेपर से फिर उसके बाद उसको आपने याद गिया फिर उसको देखा फिर दुबारा देखा ओई हो गया अपका फिर में टेंगन ही सामारी बनाते हो जीस बनाते हो इससे भी आपका जो है फ्लुएंसी लिऊशन काम होता है सबसे बड़ा टेक्निक है कि आप जो भी पढ़े ओनली ओन तिंग पढ़े आपने कभी दो किताब लेकिए पढ़ने बैठ जाना एक चीज भी दिमाग में नहीं घुसेगा आप दोनो दो किताब कभी कोई नहीं पढ़ सकता और पढ़ेगा तो एक बात भी दिमाएं में भो सेगा नहीं इसलिए आपको पूरा सेमिस्टर के जो मिलेगा जहां मिलेगा आपको ओनलाइन में मिला आपको स्कूल में मिला इनिवर्सिटी में मिला कोचिंग में मिला जहां से भी आपको मिला नॉलेज मिला उसको उसी कौपी में उसी किताब में एड करते जाओ किताब में भी पेज एडिसन होता है कि कौपी में भी पेज लोगा इसलिए बाद धेन रखे से पढ़ना बहुत ज़्यादा पढ़ना से आपका रिक्वेड रेजर नहीं आएगा इसलिए आपको फ्लुएंसी इल्यूशन खतम करना पड़ेगा और जो जो जुगाड मैंने बताया इस सारा जुगाड आपको इस्तमाल करना है तब आप जो एकजाम दने जाओगे जहां जाओगे आपको कोई नहीं रोक सकता इसलिए फ्लुएंसी इल्यूशन को खतम करे और आगे बड़े चलो तब तक बाई बाई खुस रहे